नगर निगम एक बुरे दौर से गुजर रहा है। अब नगर निगम का लीजिए, चार अरब पैंतीस करोड़, चार सौ पैंतीस करोड़ की लोगों, शहरवासियों को जानने का हक है कि 435 करोड़ आपका बजट है। जो हमारा नगर का विधायक है, पता नहीं इसके बारे में कितने ऑपरेटिव हैं, नहीं हैं, हमें तो कुछ पता नहीं चल रहा है। वो भी गैर जिम्मेदार हैं, उनका नगर निगम के साथ कोई तारतम्य नहीं है, उनका कोई अंकुश नहीं है। बुडको बेलगाम है और उनका क्या अंकुश रहेगा? ठेकेदारी भी चल रही है। नगर निगम में कौन सी योजना है जो सबसे लाभकारी और उपयोगी योजना है? नाला बनाओ, ढक्कन बनाओ, उड़ाही करो, उड़ाही में ढक्कन तोड़ दो, नाला तोड़ दो, फिर नाला बनाओ, फिर ढक्कन बनाओ, इसमें छः महीना लगेगा, फिर अगला बारिश आएगा, फिर उड़ाही करो, और फिर उड़ाही करो तो फिर नाला का ढक्कन तोड़ो, और फिर ढक्कन तोड़ो तो फिर उसको बनाओ। क्या मतलब है? अब बताइए, 435 करोड़ में आप नाला बना रहे हैं, नाला तोड़ रहे हैं। नाला की सफाई करने के लिए कौन जाएगा? तो जेसीबी जाएगा। नाला की सफाई जब जेसीबी से करिएगा तो नाला का ढक्कन टूट जाएगा। अब नाला का ढक्कन टूट जाएगा तो नाला का ढक्कन बनेगा कब? तो उसके लिए लगेगा छः महीना, और तब तक पूरे शहर में टूटे हुए नाला में गड्ढा रहेगा और उसमें लोगों का पैर जाते रहेगा, उनका हड्डी टूटता रहेगा और डॉक्टर साहब के यहाँ जाता रहेगा। और बुडको के पीछे में एजेंसी है, एक बाहर की कंपनी है, और उस कंपनी को पकड़ रखा जो नगर निगम में पहले बैठा हुआ था और वही प्रतिनिधि भी है।
अच्छा।
तो अब एजेंसी भी उसी के पास, थिंक गैस किसके पास है? थिंक गैस भी उसी के पास है जो जो बेगूसराय का प्रतिनिधि बना हुआ है, जो बेगूसराय का पहले नगर निगम में बैठा हुआ था, वो थिंक गैस को पकड़े हुए हैं।
अच्छा। बेगूसराय को बिहार की औद्योगिक राजधानी कही जाती है, लेकिन बेगूसराय शहर की जो सड़कें हैं उसकी स्थिति यह है कि चलना मुश्किल है उस पर। जल जमाव की समस्या गंभीर है। बहुत जगह पर नाले पर ढक्कन नहीं है, है भी तो जीर्ण शीर्ण अवस्था में। बेगूसराय के सांसद हैं गिरिराज सिंह, जो दूसरी बार भी जीतकर केंद्र सरकार में मंत्री बन गए हैं। वहीं बेगूसराय के विधायक हैं, वो भी भाजपा से ही है। दोनों सांसद और विधायक भाजपा से हैं। उसके बाद भी शहर की जो स्थिति है वो काफ़ी दयनीय है। लोग लगातार सवाल उठा रहे हैं कि कब इन समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। हमारे साथ हैं भाजपा के दिग्गज नेता अधिवक्ता, सामाजिक सरोकार से लगातार जुड़े रहने वाले अमरेंद्र कुमार अमर, हम इनसे सवाल करते हैं। भाजपा की सत्ता है केंद्र में भी और बेगूसराय में भी विधायक है, सवाल आप पर ही उठेगा कि आखिर क्यों नहीं बेगूसराय शहर की स्थिति सुधर रही है, जो तमाम समस्याएं हैं कब दूर होगी?
मैं आपको आज राजनीतिक पूर्वाग्रहों से ग्रसित होकर और अपनी बात और जनता की बात न कहकर मैं सच की बात कहूँगा। बेगूसराय नगर पालिका और फिर नगर निगम बना, लेकिन बेगूसराय संपूर्ण प्रयोगों के दौर से ही चल रहा है। वाटर ड्रेनेज सिस्टम शुरू से इसकी मांग रही है, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि अब तक वाटर ड्रेनेज सिस्टम के ना तो नक्शा बने और ना उसकी कोई योजना बन सकी। नगर पालिका से नगर निगम हो गया और जो पुराने नाले की प्रक्रिया थी, ईंटा का नाला और फिर थोड़ा सा बड़े नाले, और इसी तरह से पूरे शहर में नाले बनाए गए।
जी।
और जो नगर निगम का बजट है उसी नाला को बनाना और उसी नाला को तोड़ना, उसी नाला का ढक्कन बनाना, फिर ढक्कन की सफाई करना, यही नगर निगम का काम है।
जी।
जबकि नगर निगम को एक व्यवस्थित रूप में किया जा सकता था कि इसके ड्रेनेज सिस्टम को पास कराकर और फिर उसमें कहाँ पर लो लैंड है, कहाँ अपर लैंड है, कहाँ इसकी निकासी होगी और सम्यक रूप से पूरे शहर का पानी कहाँ जाएगा, इसकी कोई योजना अभी तक नहीं बन पाई। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो लोग जनप्रतिनिधि हैं, अब आपका सवाल यदि है तो मैं स्पष्ट रूप से कहता हूँ कि जो जनप्रतिनिधि यहाँ से चुने गए, जो विधायक हैं, जो नगर निगम क्षेत्र के मेयर हैं, जो यहाँ के पार्षद हैं, जिम्मेवारी तो लोगों ने उन्हीं पर दिया।
हम्म, सांसद भी।
अब ये हाँ ठीक है, सांसद का चूंकि क्षेत्र है, लेकिन हम उसको इसलिए नहीं कहते।
केंद्र में मंत्री हैं तो सवाल तो उठेगा।
हाँ, नहीं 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 नहीं, केंद्र की मंत्री हैं तो साथ साथ उन्होंने दिशा की बैठकों में अनेक बार भी इस सवाल में को उठाया, लेकिन इसका प्रबंधकीय एजेंसी तो नगर निगम है। प्रबंधकीय एजेंसी और उसको एग्जीक्यूट करने का काम तो सबसे पहले तो विधायक का है कि जो वहाँ नगर निगम में बैठते हैं।
जी।
इसीलिए ठीक है, संसदीय क्षेत्र है तो सांसद का भी है, लेकिन सांसद से नीचे भी तो जिम्मेवारी है, विधायक की जिम्मेवारी है, जिम्मेवारी नगर निगम की है जो सीधे सीधे कर वसूलता है। इसीलिए हम उन जिम्मेवारियों से भागते नहीं। तो इतने वर्षों में आज तक वाटर ड्रेनेज सिस्टम, अब सबर सारे वार्डों का अपना अपना लेवल है, अपना अपना लेवल में नाला बना हुआ है और उसके नाले कहाँ मिलेंगे, किससे मिलेंगे, उसका कोई पता नहीं है। सब वार्ड कमिश्नर अपना अपना योजना पास कराता है, अपना अपना ऊंचाई का नाला बनाता है और अपना पानी अपने घर में रखता है। यही अभी तक बेगूसराय की स्थिति।
और उससे भी खराब स्थिति तब हो गई जब यहाँ पर तीन एजेंसियां आई। और एजेंसियां कोई हर एक एजेंसियों का ये तय होता है कि वो एजेंसियां कब तक काम करेगी। ऐसा तो नहीं होता है कि यदि आप ड्रेनेज सिस्टम में काम कर रहे हैं और सीवरेज में काम कर रहे हैं तो चार साल से काम ही कर रहे हैं। ड्रेनेज का काम तो है ही नहीं। ड्रेनेज के काम के लिए तो शहरवासी तैयार रहे हैं कि ये एक भूत जाएगा जाएगा कि नहीं जाएगा पता नहीं, अगला भूत आने के लिए तैयार है, उसका नाम है स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज योजना, उसका करके है जो सात निश्चय में है, और वो 402 करोड़ की योजना है। वो सीवरेज योजना के बाद आएगी। और तीन भूत पहले से नगर निगम में चल रहा है। एक भूत का नाम है ड्रेनेज वाला, जो आपका सीवरेज वाला, और सीवरेज वाला के बाद दूसरा भूत है गैस वाला, थिंग गैस का, और तीसरा भूत है जल नल।
सीवरेज सीवरेज जिसको जी। थिंक गैस जी। जी।
ये तीन भूत से तो अभी बेगूसराय नगर निगम के लोग अपना दो चार हो रहे हैं और फायदा एक से भी नहीं है।
फ़ायदा एक से भी नहीं मिल रहा।
और तीनों योजना कब पूरी होगी, कब तक चलेगी, इसका कुछ अता पता नहीं।
अच्छा।
और इतना बेलगाम है ये, इतना बे
उसके बाद आप करें कि एक और योजना आने वाली है।
हाँ, एक और योजना के लिए नगरवासी तैयार हो जाए।
स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज योजना।
स्टॉर्म वाटर जी, जो 402 करोड़ का है, इसमें होगा कि सारे सारे सड़कों को तोड़कर चार नाले बनाए जाएंगे। अब उस चार नाले में एक नाला होगा जो पूरा सबसे गहरा होगा, जिसका लेवल सब पूरे बेगूसराय में मिलेगा। दूसरा नाला होगा जो मोहल्लों से निकालकर सड़कों पर लाएगा, और तीसरा नाला होगा जो सड़क का अपना नाला होगा। अब तीन तीन नाला उस सड़क पर पास करेगा, जिस सड़क की क्या हालत होगी। एक अभी जो ड्रेनेज सीवरेज का जो था वो एक नाला पास कराया तो पूरे सड़कों को बर्बाद करके छोड़ दिया। दिशा की बैठकों में माननीय सांसद ने भी कहा कि तीनों एजेंसियां अपने के साथ तालमेल बना ले और तालमेल बनाकर एक लंबित योजना को एक समय बद्ध रूप से इसको पूरी करे। लेकिन बेलगाम एजेंसी है, अब लीजिए बेलगाम एजेंसी अब कहिएगा क्यों है, तो उसका उत्तर भी हम दे देते हैं।
हम्म। जी।
बेलगाम एजेंसी इसलिए है कि है तो बुडको, और बुडको के पीछे में एजेंसी है, एक बाहर की कंपनी है, और उस कंपनी को पकड़ रखा जो नगर निगम में पहले बैठा हुआ था और वही प्रतिनिधि भी है।
अच्छा।
तो अब एजेंसी भी उसी के पास, थिंक गैस किसके पास है? थिंक गैस भी उसी के पास है जो जो बेगूसराय का प्रतिनिधि बना हुआ है, जो बेगूसराय का पहले नगर निगम में बैठा हुआ था, वो थिंक गैस को पकड़े हुए हैं।
अच्छा।
तो हमारा कहना साफ है कि जो रहनुमा है, जो रहबर है, वो दर्द दे रहा है और उसी से लोग गुहार कर रहे हैं।
हम्म।
इसीलिए हमारा जिलाधिकारी से कहना है कि आप तीनों बेलगाम एजेंसियों को जिसको संरक्षण दे रहा है, कौन दे रहा है, कौन चेहरा है जो लोगों को ठग रहा है कि हम प्रतिनिधि भी बने हुए हैं, हम एजेंसी की ठेकेदारी भी कर रहे हैं और तीनों एजेंसियों को शहर में नचाकर पूरे शहर को बर्बाद भी कर रहे हैं। तो आखिर लोगों को जानने का हक है कि इन एजेंसियों को कौन चला रहा है और इस एजेंसियों में लोकल लोगों की ठेकेदारी चल रही है। वो डीएम की बात नहीं मानता है, वो दिशा की बैठकों में जो निर्देश दिया जाता है वो नहीं मानता है। नगर निगम एक बुरे दौर से गुजर रहा है। अब नगर निगम का लीजिए, चार अरब पैंतीस करोड़, चार सौ पैंतीस करोड़ की लोगों, शहरवासियों को जानने का हक है कि 435 करोड़ आपका बजट है और 435 करोड़ में 100 करोड़ आपका आंतरिक संसाधन से पैसा आता है, टैक्स से आता है, और 335 करोड़ बिहार सरकार का नगर विकास विभाग आपको देता है। अब बताइए 435 करोड़ में आप नाला बना रहे हैं, नाला तोड़ रहे हैं। नाला की सफाई करने के लिए कौन जाएगा? तो जेसीबी जाएगा। नाला की सफाई जब जेसीबी से करिएगा तो नाला का ढक्कन टूट जाएगा। अब नाला का ढक्कन टूट जाएगा तो नाला का ढक्कन बनेगा कब? तो उसके लिए लगेगा छः महीना, और तब तक पूरे शहर में टूटे हुए नाला में गड्ढा रहेगा और उसमें लोगों का पैर जाते रहेगा, उनका हड्डी टूटता रहेगा और डॉक्टर साहब के यहाँ जाता रहेगा। यही अब फिर फिर नया ढक्कन लगेगा, फिर फिर नया ढक्कन जब तक लगेगा उसके बाद फिर उड़ाही होगा, फिर उड़ाही होगा तो फिर ढक्कन तोड़ेगा, फिर नाला तोड़ेगा।
फिर नया ढक्कन लगेगा, फिर जेसीबी से हटाएगा।
तो हमको तो लगता है कि नगर निगम इसी काम में लगा हुआ है। और नगर निगम ने जो अपने बजट में रखा था प्रावधान कि हम बनाएंगे पार्क, हम बनाएंगे सामुदायिक भवन, हम बनाएंगे आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए जगह बनाएंगे, वो सारी योजना बेचारे अपने जगह पर बैठा हुआ है। नगर निगम में कौन सी योजना है जो सबसे लाभकारी और उपयोगी योजना है? नाला बनाओ, ढक्कन बनाओ, उड़ाही करो, उड़ाही में ढक्कन तोड़ दो, नाला तोड़ दो, फिर नाला बनाओ, फिर ढक्कन बनाओ, इसमें छः महीना लगेगा, फिर अगला बारिश आएगा, फिर उड़ाही करो, और फिर उड़ाही करो तो फिर नाला का ढक्कन तोड़ो, और फिर ढक्कन तोड़ो तो फिर उसको बनाओ। क्या मतलब है? आपने नगरवासियों को मूर्ख समझ रखा है और यही नगर निगम का काम चल रहा है। और उस पर जो हमारा नगर का विधायक है, पता नहीं इसके बारे में कितने ऑपरेटिव हैं नहीं हैं, हमें तो कुछ पता नहीं चल रहा है। वो भी गैर जिम्मेदार हैं, उनका नगर निगम के साथ कोई तारतम्य नहीं है, उनका कोई अंकुश नहीं है। बुडको बेलगाम है और उनका क्या अंकुश रहेगा? ठेकेदारी भी चल रही है। इसीलिए हमारा साफ साफ कहना है कि नगरवासियों को यह सारी बात जानने का हक है कि कौन एजेंसी है, कौन ठेकेदार बना हुआ है, कौन थिंक गैस का ठेकेदारी लिए हुए है, कौन बुडको की कंपनी को चला रहा है और साथ ही साथ कौन पैर तोड़वा रहा है।